हेलो एवरीवन, आज हम करने वाले हैं क्लास सिक्स की जो social science की न्यू बुक आई है उसका chapter number seven. So Buddhism, Hinduism उसके बारे में हमने ऑलरेडी पढ़ लिया था। अब हम पढ़ने वाले हैं जैनिज्म। तो ये क्या है? Jainism is another important school of thoughts that become widespread at the same time. तो जिस टाइम पर ये सारी बुद्धिज़्म और हिंदुज़म चल रहा था उसी टाइम पर जैनिज्म के बारे में भी बातें हो रही थी। Although its roots are said to be much more ancient, यहाँ तक कि ये बोला जाता है कि ये तो उनसे भी पुराना है। Just like Siddhartha Gautama, Prince Vardhama Vardhaman was born into a royal family in the early sixth sixth century BC. जिस तरह से सिद्धार्थ गौतम, जिनके बारे में गौतम बुद्ध बोला जाता है, वो एक रॉयल फैमिली में पैदा हुए थे। कौन सी सेंचुरी में? सिक्स सेंचुरी में। His birth place was near the city of Vaishali. और उनका बर्थ प्लेस कहाँ था? जो वैशाली एक जगह है उसके पास में था। इन मॉडर्न डे बिहार, जो कि आजकल कहाँ है? बिहार में है। At the age of thirty, और थर्टी में ही decided to leave his home and go in search of spiritual knowledge. और जब वो तीस साल के हुए थे तो उन्होंने डिसाइड किया कि वो अपना घर छोड़ देंगे और स्पिरिचुअल नॉलेज गेन गेन करेंगे कि किस तरह से क्यों जो है ह्यूमन को इतना दुख और पीड़ा सहन करनी पड़ती है और वो जो है कैसे इसको छोड़कर अपनी लाइफ में खुश रह सकते हैं, शांति पा सकते हैं। He practised an ascetic discipline and after twelve years, तो उन्होंने जो एक डिसिप्लिन को फॉलो किया एंड देन उसके बाद 12 साल बाद अचीव्ड इनफाइनाइट नॉलेज और सुप्रीम विजडम। और 12 साल बाद उन्हें जो है जो नॉलेज चाहिए थी, जो विजडम चाहिए थी, वो उन्हें मिली। He became known as Mahavira और great hero and start preaching what he has realised. और उन्हें क्या है, महावीरा और ग्रेट हीरो बोला जाने लगा और ग्रेट हीरो बोला जाने लगा। एंड देन उसके बाद में उन्होंने जो सीखा वो दूसरों को बताने लगे कि क्या क्या उन्होंने सीखा है। ये देखो एक ट्रेडिशनल पेंटिंग है किसकी? महावीरा की। Now the word Jain और Jaina comes from Jina meaning conquer, ठीक है, तो जीना से आया जिसका मतलब है कॉन्क्योर यानी किसी को जीत लेना। This does not refer to the conquest of territory और एनिमीज, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि आपने कोई टेरिटरी से एनिमी को जीता है, but to the conquest of ignorance and attachment. लेकिन किसको जीता है? अगर कोई आपको इग्नोर कर रहा है, किसी से आपकी अटैचमेंट बहुत ज़्यादा है, तो उन चीज़ों से आप मतलब दूर हो गए हो, आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है अभी उन चीज़ों से। अगर फ़र्क नहीं पड़ेगा तो मतलब आप उनसे दूर हो गए हो और आपको दुख नहीं होगा। So as to reach enlightenment, और एनलाइटमेंट तक पहुंचने के लिए आपको ये ज़रूरी है। जैन टीचिंग इंक्लूड अहिंसा, तो जैन टीचिंग में भी क्या है, अहिंसा आती है, अहिंसा है और क्या है, अनेकांतवादा एंड अपरिग्रह, यानी कि घर को छोड़ देना, अनेक अले अकेले रहना, ये सब चीज़ें। These idea shared a large extent with Buddhism and the Vedic school of Vedantic school of thoughts. तो ये जो है किसी ना किसी तरह से कहाँ से बुद्धिज़्म के साथ इन्होंने अपने आइडियाज शेयर किए, ये सब चीज़ें चलती रही।
Are central of Indian culture. अब ये जो स्कूल ऑफ थॉट्स हैं ये क्या सेंटर हैं इंडियन कल्चर के। This the first may be illustrated by this saying of Mahavira. अब देखो महावीरा ने क्या किया है, क्या कहा है, बोला है, यहाँ पर बता रहे हैं वो। All breathing, existing, living sentiments creature should not be slain, not treated with violence. तो जितने भी लोग हैं जो रहते हैं, सांस लेते हैं, एग्जिस्ट करते हैं यहाँ पर, उनको जो है वॉयलेंस के साथ कभी भी ट्रीट नहीं करना है। Not tormented, not driven away, not abused. मतलब किसी भी तरह से किसी भी इंसान को आपको टॉर्चर नहीं करना है, ना मारना है, ना अब्यूज़ करना है, वर्बली और नॉन वर्बली किसी भी तरह से आपको किसी भी इंसान को या किसी भी लिविंग बीइंग को, अ, टॉर्चर नहीं करना है। Let us define the last two in the simple terms. अब लास्ट टू को जो हैं उनको सिंपल टर्म्स में बताते हैं। अन्य अनेक अनंतवदा, तो अब ये क्या है, मीन्स नॉट जस्ट वन, सिर्फ एक नहीं है, एक्सेप्ट, एस्पेक्ट और पर्सपेक्टिव, एक ही पर्सपेक्टिव यहाँ पर उसके बारे में बात नहीं हो रही है। That is the truth has many aspects. एक जो सच होता है उसके बहुत सारे अल-, अलग-अलग जो है बिंदु होते हैं। And can not be fully described by any single statement. और एक सिंगल स्टेटमेंट बोल के आप ये नहीं बोल सकते कि हाँ ऐसा ही है, तो वो सच नहीं हो सकता। सच के जो है, जो ट्रूथ है उसके अलग-अलग बहुत सारे एक्स-, एस्पेक्ट्स हो सकते हैं। अपरिग्रह, अब इसका मतलब क्या है, non possession and advice और detachment from material possession, limiting oneself to what is truly necessary in life. So अब अप्रिय ग्रह क्या है, मतलब जो चीज़ें आपको प्रिय हैं, जो चीज़ आपको पसंद है उसको छोड़ देना, अप्रिय कर देना, ठीक है। तो जिन भी चीज़ों की आपके पास मतलब अटैचमेंट है, आप जिन चीज़ों, जो चीज़ें आपको अच्छी लगती हैं, मटेरियल पोजेशन है, लिमिटिंग है वन सेल्फ में, उन सब चीज़ों को क्या करना है, धीरे धीरे छोड़ देना है, ठीक है। और उनसे क्या होगा, सिर्फ उन चीज़ों के साथ रहना है, आपको लिमिट करना है चीज़ों को जो आपकी लाइफ में बहुत ज़रूरी है, बाकी सारी चीज़ों से खुद को दूर कर लेना है। Jainism also insists on the interconnectedness and interdependence of all creatures, from humans to invisible organisms, as they support each other and cannot live without one another. तो जैनिज्म क्या बोलते हैं कि जो, आ, हम जितने भी इंसान यहाँ रहते हैं, चाहे वो दिख रहा है नहीं दिख रहा है, कोई एनिमल्स है, लिविंग बीइंग एक लेकर चल सकते हो आप, लिविंग और नॉन लिविंग दोनों ही, तो वो क्या है, एक दूसरे से इंटरकनेक्ट है, वो एक दूसरे के ऊपर डिपेंड है। अगर एक काम करेगा तो ही दूसरा काम करेगा, एक नहीं चलेगा तो दूसरा भी नहीं चल सकता, ठीक है। वो सपोर्ट करते हैं एक दूसरे को और एक दूसरे के बिना नहीं रह सकते। Scientists studying nature, flora and fauna have again and again confirmed this deep truth. और जो साइंटिस्ट है वो जो स्टडी पढ़ते हैं वो ये चीज़ों को बार-बार प्रूव करते हैं कि अगर फ्लोरा और फोना नहीं है तो ह्यूमन भी नहीं जी सकते हैं, उनको इन चीज़ों की ज़रूरत है। अगर ह्यूमंस नहीं है तो मतलब इसी तरह से सब चीज़ें क्या है, एक दूसरे पे डिपेंडेंट है। एक चीज़ होगी तो दूसरी भी हो गई, अगर एक ही नहीं हो रही तो दूसरी नहीं हो पाएगी।
The Jatakas tales which have delighted generation of Indian children and adult tell stories of the Buddha's former birth and express in simple term the Buddhist value. तो अब ये क्या है, इसमें जो है, जो बुद्धा थे उनकी जन्म की पहले की स्टोरी बताई जाती है और उनकी जो लर्निंग थी कि क्या उन्होंने सीखा और हमें किस तरह से उसे फॉलो करना है, वो सारी वैल्यूज़ बताई जाती हैं सिंपल फॉर्म में। In a well known tale, एक जो बहुत प्रसिद्ध जो है कहानी है, the Buddha was the king of a large troop of monkeys. तो बुद्धा क्या थे, बहुत बड़ा एक ग्रुप था मंकीज का, उसके किंग थे। They lived near a huge tree which bore fruits of divine fragrance and taste. तो वो एक बड़े से ट्री के ऊपर रहते थे जिसमें जो है फ्रूट जो है उन्हें, उनकी बहुत अच्छी खुशबू होती थी और टेस्ट होता था। Despite the monkeys king, monkey king's instruction that no fruit should escape, one day a ripe fruit fell into a stream below. तो यहाँ पर क्या होता है, एक जो मंकी का किंग थे, यानी कि जो उनके राजा थे मंकियों के, उन्होंने इंस्ट्रक्शन किया कि कोई भी फ्रूट जो है इसको छोड़कर, ये इस पेड़ को छोड़कर कहीं नहीं जाएगा, यानी कि ना तो उसे कोई खाएगा ना वो फ्रूट कहीं जाएगा, ठीक है। लेकिन एक फ्रूट जो है क्या हुआ, एक बार पक गया और पकने के बाद क्या होता है, फ्रूट जो है नीचे गिर जाते हैं, तो वो स्ट्रीम में नीचे जो स्ट्रीम थी उसके अंदर चला गया, कैरिड बाय द करंट, और साथ में वेव आ रही थी तो उनके साथ वो बहते हुए आगे चला गया। It was caught in a net, वो एक नेट में पकड़ा गया, and take to the palace, वो पैलेस में चला गया। The king was so enchanted by its taste that he ordered his soldiers to locate the tree it came from. तो राजा को इतना पसंद आया कि उन्होंने सोल्जर्स को बोला, जो भी उनके मतलब बाकी थे, कि ये पता करो कि ये फ्रूट कौन से ट्री से आया है और जिस भी ट्री से आया है मुझे उसका पता करना है। After a long search they found the tree, उन्होंने बहुत सर्च किया और उस ट्री को उन्हें पता चल गया। And the monkey enjoying the tree's fruit, और मंकी जो है उस फ्रूट के ट्रीज को, सॉरी ट्रीज के जो फ्रूट्स हैं उनको खा रहे थे। देखो बहुत सारे मंकीज आपको दिखाई दे रहे हैं यहाँ पर। And the monkey, the soldier attacked the monkey, अब सोल्जर ने उनके ऊपर अटैक कर दिया। The only way to for the monkey king to save his monkeys was to help them cross the stream. अब मंकी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या था, जो मंकियों का राजा था उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट क्या था कि वो अपने जो उसके मंकी हैं उन सबको वो नदी पार करवा दे। नदी पार हो जाएगी तो सारे मंकी उनसे बच जाएँगे। But they could not do so on their own, लेकिन वो खुद से वो काम नहीं कर सकते थे। Being much larger than them, उनसे वो बड़ा होने के लिए, मतलब वो उन सबसे बड़े थे। The monkey king caught hold of a tree on the other bank और let them use his body as a bridge to cross the stream, although he was severely buried in the process and eventually died. तो उसने जो है क्या किया, उसने जो राजा थे उन्होंने, मतलब वो सबसे बड़े थे, सबसे लंबे थे, तो मंकी के जो राजा थे उन्होंने एक, जो पेड़ था उस पेड़ से जो स्ट्रीम के, ये जैसी ये नदी है, स्ट्रीम के दूसरी तरफ जो पेड़ था उसको पकड़ लिया और बाकी मंकीज़ को बोला कि मेरे ऊपर से चढ़ के और दूसरी तरफ चले जाओ। जैसे यहाँ से यहाँ तक पकड़ रखा है और ये सारे मंकीज़ देखो इनके ऊपर से जाते हुए इस तरफ जा रहे हैं ताकि वो अपनी जान बचा सके। और इसमें क्या हुआ, इस राजा को बहुत चोट लग गई और लास्ट में ये मर गए। The king who was the scenes from a distance, वो राजा ये सब चीज़ें देख रहा था दूर से, was greatly moved by the monkeys king selfless sacrifice. तो मंकी का जो राजा की उन्होंने देखा कि किस तरह से उन्होंने बाकी मंकी की जान बचाने के लिए अपनी जान दे दी, तो राजा ये सब चीज़ें देख रहे थे और वो बहुत मतलब कि किस तरह से उस राजा ने अपनी प्रजा की जान बचाने के लिए खुद की जान दे दी। He thought about the role of king with respect to his subject. तो उन्होंने जो है रोल देखा कि एक किंग का जो है क्या रोल होता है, उसके जो उसके जो मतलब आ, लोग हैं उसके या फिर उसके आ, देश में जितनी भी चीज़ें हैं उनके अकॉर्डिंग उनके लिए उसकी क्या रोल है, क्या क्या उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। अब यहाँ देखो, यहाँ पर वो मंकी की स्टोरी यहाँ पर बताई जा रही है स्टोन में। नाउ एक जैन स्टोरी भी है, उसमें क्या है, Rohiniya was an extraordinary skilled burger burglar who evaded all the attempts to catch him. तो अब ये क्या है, ये एक मतलब चोर या फिर ऐसे भगोड़ा वगैरह बोल सकते हो आप, जो तो उसको बहुत बार पकड़ने की कोशिश की गई लेकिन वो नहीं पकड़ा गया। On his way to city he accidentally heard a few sentence from a sermon that Mahavira was giving about achieving liberation from the ordinary life of ignorance. तो उसने सुन लिया किसी से, कोई बात कर रहे थे कि महावीरा जो है एक वो कर रहे हैं अपनी अचीव कर रहे कि लोड जो उनकी ऑर्डिनरी लाइफ है, जो नॉर्मल लाइफ है, उससे वो कैसे एनलाइटमेंट की तरफ जा सकते हैं, कैसे ज्ञान प्राप्त कर सकते हैं, उसके बारे में वो बता रहे हैं। Now reaching the city Rohina was recognised and arrested. जैसे वो सिटी में गए उन्हें पहचान लिया गया और अरेस्ट हो गए। He pretend to be a simple farmer. उन्होंने प्रेटेंड किया कि मैं तो एक फार्मर हूँ। A minister devise a clever plan to force him to confess his identity. तो एक जो उनके मिनिस्टर थे वो बहुत चालाक थे, तेज थे, उन्होंने उसको फोर्स किया किसी तरह से, एक प्लान किया उन्हें कि उन्हें ताकि वो अपनी आइडेंटिटी कन्फेस कर ले कि हाँ मैं वो ही हूँ। But Rohina remember Mahavira's word, लेकिन रोहिना को क्या है, महावीरा के वर्ड याद थे। And was able to detect the minister's plan and defect defect defeat it. तो उसने महावीरा के वर्ड याद थे तो उसने मिनिस्टर के प्लान को समझ लिया कि वो क्या करना चाहते हैं और उनको हरा दिया। Feeling remorseful Rohina approached Mahavira. तो इसी तरह से वो उसके महावीरा के पास पहुंचते हैं, confessed his crime, return the stolen stolen treasures and asked for forgiveness. वो महावीरा के पास पहुंचते हैं, अपने क्राइम को कन्फेस करते कि हाँ मैंने ये काम किया है, ये चोरी की है, और जो भी उसने चोरी किए थे वो सारे स्टोन्स वो वापस कर देते हैं और उनसे माफ़ी मांगते हैं। ही बिकेम अ मोंक, उसके बाद वो एक मोंक बन जाते हैं। Realised the illusion he was living in and focused on acquiring higher knowledge. और उसके बाद में वो जो है अपनी जो लाइफ जीते हैं वो फोकस करते हैं कि वो ज़्यादा नॉलेज प्राप्त कर सकें। The story illustrate the importance of right action and right thinking and also illustrate the fact that everyone should have a second chance. तो इस स्टोरी में क्या पता चलता है कि इम्पोर्टेंस क्या है कि आपको किस तरह से क्या काम करना चाहिए और कैसे आपको किस टाइम पे कैसा सोचना चाहिए। ठीक है कि आपकी सही बात क्या है, आपको सही की तरफ जाना है, गलत की तरफ नहीं जाना है। एंड साथ में ये भी बताया गया कि हर एक इंसान को क्या है, सेकंड चांस मिलता है। तो सेकंड चांस मिलने पर आपको हमेशा सही ढंग से बिहेव करना चाहिए। नाउ अब इसमें देखो क्या है, from a Jain temple, New Delhi में एक जैन टेम्पल है। What is striking about and what message does it carry. तो यहाँ देखो ये शेर है, यहाँ पानी पी रहा है, ये गाय भी यहाँ पानी पी रही है। यहाँ पर ये कौन है, शेर का बच्चा है जो गाय का दूध पी रहा है। ठीक है, और ये I think गाय का बच्चा है जो शेरनी का दूध पी रहा है। तो मतलब कि अगर आप सही से रहेंगे, यहाँ पर ये दिखाया गया है कि अहिंसा हर जगह होनी चाहिए, एनिमल्स में भी अहिंसा होनी चाहिए। तो एक तरह से यही है कि एनिमल्स भी एक दूसरे को नहीं मार रहे हैं, दोनों अपना पानी पी रहे हैं और उनके बच्चे एक दूसरे के पास जाकर क्या कर रहे हैं, पानी पी रहे हैं। जबकि क्या होता है, शेर को अगर शेर या शेरनी को अगर कोई गाय या इस तरह का जानवर मिलता है तो उन्हें खा जाते हैं, मार देते हैं। Now, in both Buddhism and Jainism, ahimsa means much more the refraining from physical violence against a person or an animal. तो बुद्धिज्म और जैनिज्म दोनों में ही अहिंसा का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि फिजिकल वॉयलेंस आपको किसी के साथ नहीं करना है, सिर्फ ये चीज़ नहीं है, बल्कि किसी इंसान या एनिमल के साथ नहीं है, और भी मतलब, सिर्फ मतलब इस चीज़ से आपको उन्हें नहीं जोड़ देना है कि किसी को मारना नहीं है। इट ऑल्सो मीन्स, बल्कि ये किससे रिफाइन करता है, फ्रॉम वॉयलेंस इन थॉट, आपकी सोच में भी किसी के लिए गलत नहीं आना चाहिए। Such as having ill feeling towards anyone, जैसे कभी आप सोचते हो कि उसके साथ ऐसा हो जाए, उसने मेरे साथ ऐसा किया, तो ये फीलिंग भी नहीं आनी चाहिए। If we observe ourselves carefully we may notice such negative thoughts and learn to turn them into positive ones. अब कई बार क्या होता है, हमने जो है बहुत सारी चीज़ें हम देखते हैं, या अगर आप खुद को देखें तो कई बार आप सोचते होगे कि धीरे-धीरे आपके दिमाग में क्या आता है, कुछ चीज़ों को लेकर अगर किसी ने आपके साथ गलत किया है या गलत हो रहा है तो आप भी उस इंसान के लिए गलत सोचने लगते हैं, जो कि गलत है। ऐसा भी आपको नहीं करना है, आपको क्लियरली धीरे-धीरे केयरफुली उन चीज़ों को पॉजिटिव में चेंज करना है। अगर कभी गलत हो रहा है तो उस चीज़ से मूव ऑन करना है, उसको ठीक करने का ट्राई करना है।
Sometimes such negative thoughts are even directed at ourselves और कई बार तो ये नेगेटिव थॉट्स हमारे लिए भी आ जाती हैं। In both Buddhism and Jainism Buddhism और जैनिज्म दोनों में ही monk and sometime nuns too जो मोंक और नन्स होते थे began travelling across the land to spread their respective teaching far and wide तो जो मोंक एंड जो नन थी, वो बहुत दूर दूर तक जाते थे पूरी लैंड पर, ताकि वो अपनी लर्निंग को टीचिंग को दूसरों तक पहुँचा सके, जितना दूर हो सके उतना दूर। Some of them created new monasteries in far away places और कुछ कुछ ने तो वहाँ जाकर अपने अलग से मोंटेसरीज बना ली थी, दूर की प्लेसेस पर। While other led ascetic lives in caves cut in the rocks और कुछ जो है वहाँ पर केव्स बनी हुई थी उन्हीं के अंदर रहने लगे। Archaeological finding have revealed many traces of those monasteries तो आर्कियोलॉजिक ने बहुत सारी इस तरह के ट्रेसेस मिले हैं मोंटेसरीज के। Sometime even the name of the monk who lived in the rock cut caves and slept on the stone beds और यहाँ तक कि कई बार तो नेम भी मिले हैं मॉन्क्स के जो वहाँ पर रोक पे who lived in the rock जो रोक काट के जो केव्स बनाई गई थी और स्टोन के जो बेड बने थे, वहाँ पर जो लोग रहते थे, उनके नाम भी वहाँ पर उन्हें देखने को मिले हैं। Now caves cut in the rock at Aloe vera Ellora Maharashtra between the six and tenth century some of the caves are Hindus other are the Buddhism and Jain तो अब ये देखो, यहाँ पर एलोरा जो मंदिर है, वहाँ पर अगर आप देखेंगे तो बहुत सारी स्टोन्स को काट कर केव्स बनाई गई है, जहाँ पर लोग रहते थे। हिंदू हिंदू भी थे बुद्धिस्ट भी थे और जैन भी थे। Now in English Hinduism Buddhism Jainism and Sikhism are often labelled religious ये रिलीजियस बोले जाते हैं, ठीक है? कि रिलीजन्स हैं। You may notice that we have avoided this term preferring school of thoughts तो हमने जो है इस वर्ड को यूज़ करना बंद किया, इसकी वजह हम कौन सा यहाँ पर यूज़ कर रहे हैं स्कूल ऑफ़ थॉट्स यानी कि सबकी अलग अलग जो है चीज़ें हैं अलग अलग थॉट होती हैं। तो जिसकी सेम थॉट वाले थे उनको हमने अलग एक ग्रुप बना दिया। स्कूल ऑफ़ थॉट इनका ये है, इनका स्कूल ऑफ़ थॉट ये है। And later in this chapter belief system जो है हम पढ़ने वाले हैं this is because there are many aspects to those schools and system क्योंकि ये क्यों हुआ? क्योंकि हर एक स्कूल के सिस्टम के बहुत सारे पहलू हैं अलग अलग which we will explore gradually a philosophic philosophical aspect a spiritual a religious and an ethical और a social to name a few जिसमें से कुछ एस्पेक्ट्स के ये नाम हैं। Many scholars agree that the world religion is too limiting in the context of Indian civilization तो अगर आप रिलीजन से इस चीज़ को जोड़ दोगे तो वो इंडियन सिविलाइजेशन के कॉन्टेक्स्ट में बहुत छोटा सा वर्ड है। उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा जानकारी मतलब बहुत ज़्यादा चीज़ें आती हैं उसके अंदर। अगर आपने उसे रिलीजन बोल दिया तो वो बहुत लिमिटेड हो जाता है।
Now there were yet other school of thoughts at that time. अभी तक हमने जैनिज्म, बुद्धिज्म, हिंदुइज्म पढ़ा, लेकिन ये क्या बोल रहे हैं कि और भी बहुत सारे स्कूल ऑफ थॉट्स हैं। For example one of them known as Charvaka. अब ये क्या है, school believe that this material world is the only thing that exist. तो उसमें क्या बोला गया, इसको कई बार है लोकयाता भी बोला जाता है। तो इस इन स्कूल ऑफ थॉट वालों लोगों ने क्या बोला कि मटेरियल वर्ल्ड में सिर्फ ये ही चीज़ है जो एग्जिस्ट करती है, therefore there can be no life after death. तो डेथ, अगर आपकी मृत्यु हो गई तो उसके बाद कुछ भी नहीं है, सब खत्म हो जाता है। जब तक आप जिंदा हो तब तक वो मटेरियल वर्ल्ड वहाँ पर अवेलेबल है। This school does not seem to have gained much popularity and it disappeared with time. और इस स्कूल ऑफ थॉट को ज़्यादा पॉपुलैरिटी नहीं मिली, लोगों ने ज़्यादा नहीं जाना, तो इसलिए टाइम के साथ साथ ये एकदम से डिसअपेयर हो गया। We mention it to show that there was a wide diversity of intellectual और spiritual belief system. People were free to choose what suited them. तो अब ये इसका नाम क्यों लिया गया, क्योंकि बताया गया है यहाँ पर, ये बताना चाह रहे हैं कि ये नहीं था कि आपको एक चीज़ दे गई, दे दी गई, आपको उसी के बारे में काम करना या उसी के जैसे बिहेव करना। नो, ये बोल रहे हैं कि बहुत डाइवर्सिटी थी, बहुत इंटेलेक्चुअल लोग थे, स्पिरिचुअल बिलीफ थे, सबके अलग-अलग थे। जो चीज़ आपको अच्छी लगे, जो आपको लगता है कि हाँ ऐसा सही है, ऐसा गलत है, तो जो आपको सही लग रहा है आप उसी में बिलीव कर सकते हो, उसी के अकॉर्डिंग आप प्रैक्टिस कर सकते हो। Although the Vedic, Buddhist and Jain schools had important differences, they also shared some common concepts. ये तीनों अलग-अलग हैं लेकिन कुछ कॉमन भी है इनके अंदर, सच एज धर्म, कर्म, रीबर्थ। तो जैसे धर्म हो गया, कर्म हो गया, रीफर्थ, रीबर्थ हो गया, and the search for an end to suffering and ignorance. और सर्च है किसके लिए, for an end of suffering and ignorance के लिए भी, कि किस तरह से आप अपनी सफरिंग को, इग्नोरेंस को क्या कर सकते हैं, एंड कर सकते हैं, उसकी सर्च आपको यहाँ पर देखने को मिलती है। और ये तीनों ही चीज़ों में है। एंड मैनी इंपॉर्टेंट वैल्यूज़, और बहुत सारी इंपॉर्टेंट वैल्यूज़ भी इसमें इसके बारे में बताई गई हैं। This is the trunk of the tree we started this chapter with. और ये क्या है, इस ट्री का ट्रंक है जो इम्पोर्टेंट है कि आप अपने दुखों से कैसे बाहर निकल सकते हैं, जिससे हमने ये चैप्टर शुरू किया था। Now folk and tribal roots, the cultural roots we have seen so far are well documented in many text. So cultural root जो है बहुत सारी, अ, बहुत सारे टेक्स्ट मिले जिनके अंदर अच्छे से उनके बारे में बताया गया है। India has also had rich oral tradition, that is teaching और practice transmitted through everyday practice without written text. और इंडिया का तो जो है, अ, ट्रेडिशन ही कैसा था, ओरल ट्रेडिशन था, यानी कि बताकर वो चीज़ें याद करवाई जाती थी, सिखाई जाती थी, टीचिंग और प्रैक्टिस की जाती थी। और इसी चीज़ें से एवरी डे उनकी प्रैक्टिस होती थी विदाउट रिटन टेक्स्ट। रिटन में उनका ज़्यादा नहीं मिला है। This is the case of the Vedas. Vedas के साथ भी सेम है।
Among them a numerous folk tradition, इनके बीच में एक फोक ट्रेडिशन भी बहुत सारे वहाँ पर थे अलग अलग। That is transmitted by common people, जो कॉमन पीपल ने एक दूसरे से आगे की तरफ जाते रहे। ट्राइबल ट्रेडिशन थे ट्रांसमिटेड बाय ट्राइबल्स। तो जो फोक ट्रेडिशन थे वो कॉमन लोगों ने आगे बढ़ाए और ट्राइबल ट्रेडिशन जो थे वो ट्राइब्स जो थी उन लोगों ने आगे उनको ट्रांसमिटेड करते रहे, आगे उनको पास ऑन करते रहे दूसरी जनरेशन में। नेक्स्ट है व्हाट इज़ अ ट्राइब, एक ट्राइब है क्या? So there are many definition for this social entity. तो इसके लिए बहुत सारे एंटाइटी मतलब इसके लिए बहुत सारी डेफिनेशन दी गई है कि ये क्या है। Today archaeologist sorry anthropologist usually considered a tribe to be a group of families और clans sharing a tradition of common descent. तो आजकल जो है एंथ्रोपोलॉजिस्ट जो हैं वो क्या करते हैं, एक ग्रुप को, जिस वो ग्रुप फैमिली का हो सकता है या एक क्लैन का हो सकता है जिनका ट्रेडिशन सेम है, ठीक है, कॉमन ट्रेडिशन वो फॉलो करते हैं, उन्हें क्या बोलते हैं, ट्राइब बोलते हैं। उनकी एक लैंग्वेज हो सकती है, एक कल्चर हो सकता है, सेम हो सकता है। Living as a close knit community under a chief and holding no private property. इनका एक चीफ भी होता है, हेड होता है, उनकी कोई प्राइवेट प्रॉपर्टीज नहीं होते हैं। Interestingly Indi ancient India did not have a word for tribe. Ancient India में ट्राइब के नाम से कोई भी वर्ड नहीं था। Tribes were just different Jan that lived in specific environment such as forest और माउंटेन्स। ट्राइब क्या है, सिर्फ जन ही बोले गए वहाँ पर उन्हें, जो एक डिफरेंट एनवायरनमेंट में रहते हैं, कोई फॉरेस्ट में रहता है, कोई जो है माउंटेन्स में रहते हैं। The constitution of India uses the term tribes and tribal community in the English and Janjati in Hindi. लेकिन इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में इंडिया में यूज़ किया गया है ट्राइब्स और ट्राइबल कम्युनिटी इंग्लिश में, और हिंदी में क्या बोला गया, जनजाति। According to the official figure, जो ऑफिशियल फिगर आई in 2011, India had 705 tribes spread over most states, amounting to a population of about 104 million people, more than the population of Australia and the United Kingdom together. तो ऑफिशियली जो एक फिगर आई थी 2011 में इंडिया की, जिसमें 705 ट्राइब्स थी ओवरऑल बहुत सारी स्टेट्स में, ठीक है, जिनकी पॉपुलेशन लगभग 104 मिलियन थी, जो कि ऑस्ट्रेलिया और यूनाइटेड किंगडम की पॉपुलेशन को अगर ऐड कर दिया जाए तो भी उनसे ज़्यादा है। In the nineteen century anthropologists studying tribes often described them as primitive or inferior to civilized people. तो नाइनटीन सेंचुरी में जब इनको देखा जाता था, इनके बारे में पढ़ा जाता था और इनको डिस्क्राइब किया जाता तो इनको क्या बोला जाता कि ये सिविलाइज्ड लोगों से थोड़ी सी इनको जानकारी कम है, ये उतने सिविलाइज नहीं है जैसे आज के नॉर्मल लोग रहते हैं।
With deeper studies of tribal community and their rich and complex culture, such biased judgment have been mostly abandoned. लेकिन जब उनके बारे में और भी सर्च किया गया, उन कम्युनिटीज़ के बारे में, उनके कल्चर के बारे में पता किया कि उनका कितना कॉम्प्लेक्स और कितना रिच कॉम्प्लेक्स कल्चर है, तो ये जो बायस जजमेंट थी कि वो सिविलाइज्ड लोगों जैसे नहीं हैं, उनसे इन्फीरियर हैं, उनसे छोटे हैं, तो ये जजमेंट को क्या किया गया, अबंडन कर दिया गया, इसे छोड़ दिया गया कि ऐसा नहीं है। There has been a constant interaction between folk and tribal tradition. तो ट्राइबल ट्रेडिशंस और फोक के बीच में हमेशा एक इंटरेक्शन रहा है। And the leading school of thoughts such as those we mentioned in this chapter, और जो लीडिंग स्कूल ऑफ थॉट्स है जैसे हमने इस चैप्टर में मेंशन किया जैनिज्म, हिंदुज्म और Buddhism. Deities, concepts, legends and ritual have been freely exchanged in both directions. तो ये सारी चीज़ें जो हैं आपस में एक्सचेंज होती थी, कोई भी कॉन्सेप्ट होते थे, लेजेंड होते थे या रिचुअल्स हैं, तो एक दूसरे से एक्सचेंज करते रहते थे, यानी कि एक दूसरे से वो सारी चीज़ें सीखते थे। For instance, according to the tradition Jagannath worshipped at Puri. तो अभी इस ट्रेडिशन के अकॉर्डिंग जो जगन्नाथ है उसकी वर्शिप पूजा कहाँ होती है, उरी में, सॉरी पुरी में, उड़ीसा में जो है, was originally a tribal deity. वो क्या है, एक ट्राइबल देवता है, ट्राइबल देवता है वो जिनकी पूजा उड़ीसा में होती है। This is also the case with various forms of the mother goddess worshipped, worshipped across India. इसी तरह से अगर अलग-अलग फॉर्म्स में आप देखेंगे मदर गोडेस की जो पूजा होती है अलग-अलग जगह पर पूरे इंडिया में, वो भी कहीं ना कहीं से ट्राइबल्स से ही आए हैं। Some tribes on the other hand adopted Hindu deities long ago. और कुछ ट्राइब्स ऐसे, ऐसे भी थे जिन्होंने कुछ हिंदू देवताज को ले लिया था जिनकी पूजा वो करने लगे थे। And possess their own version of Mahabharata and Ramayana. और उन्होंने अपने वर्जन में अपने अकॉर्डिंग महाभारत और रामायण भी लिखे हैं, पोसेस किए हैं। This has been well documented from India's north eastern states all the way to Tamil Nadu. और इनमें जो है डॉक्यूमेंट भी किया गया है इंडिया के नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट्स से लेकर तमिलनाडु के रास्ते तक, मतलब पूरा जो उसमें अच्छे से डॉक्यूमेंटेड है। How have such interaction take place for so long and so naturally. तो इतनी इंटरेक्शन इनके बीच में कैसे होती थी, कैसे ये सब चीज़ें मैनेज करते थे? It is in the end because folk, tribal and Hindu belief system have many similar concept. अब क्यों होता था? क्योंकि इनके जो है कुछ कॉन्सेप्ट बिल्कुल सिमिलर थे एक दूसरे से। For instance, in all three elements of nature such as mountain, rivers, trees, plants and animal and some stones too. तो कुछ, अ, जैसे जितने भी एलिमेंट्स होते हैं इन ऑल थ्री, तो ये जो चीज़ें folk, tribal and Hindu belief के बारे में जो बात कही है, इनमें जो है एलिमेंट्स ऑफ नेचर जो थे माउंटेन, रिवर, ट्रीज और ये सारी चीज़ें आर रिगार्डेड एज सेक्रेड, इन सबको पवित्र माना जाता था, सेक्रेड माना जाता था।
Because there is consequences behind all of them, क्योंकि इन सब की कॉन्सिक्वेंसेज हैं। Indeed tribes generally worship many deities. Tribe जो है बहुत सारी डाइटीज़ को वर्शिप करते हैं, पूजा करते हैं। Associated with those natural element, जो एसोसिएट होते हैं किनसे, नेचुरल एलिमेंट से। फॉर द टोडा ट्राइबल्स, जो टोडा ट्राइबल्स है of the Nilgiris of Tamil Nadu, Nilgiris के जो, अ, माउंटेन्स हैं उनमें तमिलनाडु में उनकी जो टोडा ट्राइबल है, फॉर इंस्टेंस उनमें से ही one of them picture in the image of the right, ये पिक्चर भी उनके ट्राइबल में से ही एक की है। Over thirty peaks of this mountain range are residence of a god और अ गोडेस। जो तीस इसमें पीक्स हैं, मतलब हाईएस्ट जो रेंज है इनकी, माउंटेन रेंज में जो हाईएस्ट पीक्स हैं उसमें जो है अलग-अलग देवी और देवताओं के बारे में बताया गया है, रेजिडेंस बोला गया है उन्हें। Those peaks are so sacred that the Todas avoid pointing to them with a finger. अब वो उन पीक्स को, जैसे ये पीक्स होती हैं तो ऐसी तीस पीक्स हैं जिनको उन्होंने बोला है कि यहाँ भगवान रहते हैं, ठीक है। अब टोडाज जो वहाँ की ट्राइब्स है उनके लिए ये पीक्स इतनी जो है सेक्रेड है, इतनी पवित्र हैं कि वो इनकी तरफ फिंगर भी नहीं करते, उंगली भी इनकी तरफ नहीं करते हैं वो। But despite this multiplicity of di-, uh, deities, as with Hinduism, many tribal groups have a concept of higher divinity और सुप्रीम बीइंग। तो इसी तरह से क्योंकि डिस्पाइट अब बहुत सारे भगवान माने जाते हैं, अलग-अलग, अ, डाइटीज मानी गई हैं, as with Hinduism many tribe group जो है उनका एक कॉन्सेप्ट है हायर डाइटी के लिए कि सुप्रीम बीइंग में से एक है। For example several tribes of Arunachal Pradesh worship Donyi Polo, वो डोनियो पोलो की पूजा करते हैं। अ कंबाइंड, जो कंबाइंड है किसका, form of the sun and the moon, जो सन और मून का एक कंबाइंड डाइटी उन्होंने बनाया है। Who later rose to the highest status of a supreme god, बाद में उसे जो है एक सुप्रीम गॉड की तरह ट्रीट किया जाने लगा। This is also the case of the god Khandoba in the part of central India. तो सेंट्रल इंडिया में खानडोबा करके जो पार्ट मतलब गॉड पूजा की जाती है उनकी। In eastern India the Munda and Santhal tribes among others worship Singbonga, और वो मुंडा जो सांथल ट्राइब्स है वो किसकी पूजा करते हैं, सिंगबोंगा की, अ सुप्रीम डाइटी, जिसे सुप्रीम डाइटी बोला गया, यानी कि सबसे ऊपर वो ही है। Who created this whole world, उनके अकॉर्डिंग इन्होंने ही सारी दुनिया की रचना की है। There are many more such examples, और ऐसे बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपको देखने को मिलेंगे। The Indian sociologist Andre Beteille summed up this situation in these words. तो उन्होंने कुछ अपने अकॉर्डिंग बोला कि इस तरह से आप इनको समझ सकते हैं। The thousand of caste and tribes on the Indian subcontinent have influenced each other in their religious belief and practice since the beginning of history and before. तो इन्होंने क्या बोला कि जितनी हज़ारों यहाँ पे कास्ट एंड ट्राइब्स है इंडियन सब कॉन्टिनेंट में, तो इन्होंने एक दूसरे को अपने भगवानों से, अपने बिलीफ से क्या किया है, इन्फ्लुएंस किया है। तो कुछ को उन्होंने अडोप्ट कर लिया और कुछ को उन्होंने नहीं अडोप्ट किया, तो उनमें से दूसरे वालों ने अडोप्ट किया।
और ये कब से है? हिस्ट्री और उससे पहले भी है। That the tribal religious have been influenced by Hinduism in widely accepted. जैसे कि ट्राइबल रिलीजन जो है वो हिंदुइज्म से बहुत ज़्यादा प्रभावित है, उन्होंने उनको एक्सेप्ट किया है। But it is equally true that Hinduism not only in its formative phase but throughout it evolution. लेकिन ये भी सच है कि हिंदुइज्म जैसे स्टार्टिंग में था, जो इसका आ, आप बोल सकते हो कि स्टार्टिंग का जो फेज था वो वैसा नहीं है, वो चेंज होने के बाद हमारे पास आया है। And it has been influenced by tribal religion religions, और ये भी इन्फ्लुएंस हुआ है ट्राइबल रिलीजन से। Clearly the result of this long interaction has been manually enrichment, sorry mutual enrichment. तो रिजल्ट जो है इनका लॉन्ग इंटरेक्शन का, यानी कि एक दूसरे से इन्फ्लुएंस होते रहे हैं, प्रभावित होते रहे हैं। कुछ चीज़ें जो उन्हें उनकी अच्छी लगी उन्होंने ले ली और दूसरों को अच्छी लगी तो उन्होंने ले ली। In this manner folk and tribal beliefs, अब इसी तरह से फोक और जो ट्राइबल बिलीफ थे एंड प्रैक्टिस थी also count count among Indian cultural roots. तो ये काउंट होती है इंडियन कल्चरल रूट्स में भी। We will further develop this point in the next chapter. अब नेक्स्ट चैप्टर में हम इसके बारे में और भी पढ़ने वाले हैं। बिफोर मी मूव ऑन, अब जो उसकी समरी हम पढ़ लेते हैं। The Vedas India's earliest text, Veda क्या है? सबसे पहले टेक्स्ट है इंडिया के। Gave rise to several schools of thought, जिसकी वजह से अलग अलग स्कूल ऑफ थॉट्स आए, जैसे Vedanta and yoga are among the best known. Vedanta और योगा क्या है, उनमें से सबसे मतलब पॉपुलर आप बोल सकते हो स्कूल ऑफ थॉट्स है। Buddhism and Jainism departed from the authority of the Vedas and laid laid emphasis on the some specific value and practices. उसके बाद बुद्धिज्म एंड जैनिज्म आए जिन्होंने वेदों को नकार दिया कि वेद नहीं है, उनके अकॉर्डिंग नहीं करना है। उन्होंने अपनी जो है कुछ स्पेसिफिक वैल्यू और प्रैक्टिस की कि हमें अपने दुखों से बाहर जाने के लिए हमें ये करना चाहिए। Although this schools have different principle and method, in schools के क्या थे, अलग अलग मेथड थे, अलग अलग प्रिंसिपल्स थे। They also share some important concept, लेकिन इनके कुछ जो इम्पोर्टेंट कॉन्सेप्ट भी थे। They were also looking for the cause of suffering and the mean of reviewing ignorance. लेकिन इनमें जो चीज़ें थी, जो वेद में बात की गई है, जो जैनिज्म में बात की गई, जो बुद्धिज्म में बात की गई, वो सेम है कि किस तरह से आप ये जो लाइफ है इसके दुखों से बाहर निकल सकते हैं, इस इग्नोरेंस को, वो सफरिंग को आप जो है रिमूव कर सकते हैं। Tribal belief system and the art have interacted for millennium with Hinduism. तो जो ट्राइबल बिलीफ सिस्टम है और जो हिंदुइज्म था उनके बीच में हमेशा इंटरेक्शन होता रहा है बहुत हज़ारों सालों तक से या उससे पहले भी। There was free borrowing and giving from every side, दोनों साइड से ही फ्री बोरोइंग और गिविंग होती थी। उन्हें कुछ अच्छा लगता था अपनी तरफ से दूसरों को दे देते थे, वहाँ से वो लोग कुछ और दे देते थे।
तो ये हमेशा चलता रहा। Tribal belief system generally regard the land. अब ट्राइबल जो सिस्टम था वो क्या था, लैंड को रिगार्ड करता था and its features are sacred, और इनके जो फीचर्स होते थे उन्हें पवित्र माना जाता था। ठीक है, ट्राइबल मतलब जहाँ पे वो रहते थे, जिस एनवायरनमेंट में रहते थे, उस चीज़ को, उस जगह को वो बहुत पवित्र मानते थे। They often have at the same time a higher concept of divinity, और उनके सेम टाइम पर उनका एक हायर कॉन्सेप्ट भी होता था डिवाइनिटी का, कि डिवाइन जो है एक गॉड उन्होंने सुप्रीम गॉड वहाँ पर माना हुआ था। इसके बाद आते हैं आपके question आंसर, इनको भी हम कर लेते हैं। सो फर्स्ट question आपका दिया है, if you were Nachiketa, अगर आप नचिकेता होते, what question would you like to ask Yama. Yama से आप कौन से क्वेश्चन पूछते, आपको अपना आंसर देना है hundred to one fifty words में। सो, आप कुछ भी अपने अकॉर्डिंग भी लिख सकते हैं, यहाँ पर मैंने कुछ क्वेश्चंस फ्रेम किए हैं। If I were Nachiketa I would ask Yama the following questions. The nature of death, what is the nature of death and it is, is it a final end और a transition to, transition to another realm. क्या ये फाइनल होता है या इसके बाद भी आगे कुछ है? ये सब चीज़ें हो सकती हैं। The after life, what happen after death, death के बाद क्या होता है? Is there a heaven और हेल, क्या हेवन हेल कुछ है? और डज कॉन्सिक्वेंसेस सिंपली सीज और टू एग्जिस्ट, या फिर सब चीज़ें ऐसे ही एकदम से गायब हो जाती हैं। The purpose of life, what is the purpose of life, is there a higher power और divine plan guiding our existence, क्या कोई हायर पावर है या डिवाइन है जो हमारे एग्जिस्टेंस को गाइड करती है? The meaning of suffering, why does suffering exist in the world, how can we overcome it. Suffering क्यों है इस एग्जिस्टिंग वर्ल्ड में और क्या हम इससे कैसे बाहर निकल सकते हैं? The path of liberation, is there a way to achieve liberation from the cycle of birth, death and rebirth, if so what is it. क्या हम इससे लिबरेशन कर सकते हैं कि जन्म होना, पैदा होना, मर जाना, फिर से जन्म होना, तो इस चीज़ को कैसे हम लिबरेट कर सकते हैं? The nature of reality, what is the true nature of reality, it is illusory और परमानेंटरी। क्या वो परमानेंट है जो नेचर है रियलिटी का? ट्रू, पहले तो ट्रू रियलिटी क्या है एंड then क्या ये परमानेंट है या फिर इल्यूजन ही होता है इसमें। The role of knowledge, is knowledge the key of understanding the mystery of life and death. तो जो नॉलेज है इन सब सारी चीज़ों को समझने के लिए, लाइफ और डेथ की इम्पोर्टेंस को समझने के लिए, अंडरस्टैंडिंग के लिए, वो मिस्ट्री क्यों है? The power of devotion, can devotion to a higher power lead to spiritual enlightenment. क्या किसी एक हायर पावर के हम अगर डिवोट करते हैं, उनकी अच्छे से मतलब सब कुछ करते हैं, तो क्या वो हमें स्पिरिचुअल एनलाइटमेंट की तरफ लेके जाएँगे? The importance of good deeds, do good deeds have a positive impact on our life and the lives of other. क्या अगर हम अच्छे काम करते हैं तो क्या वो हमारी लाइफ पे और दूसरों की लाइफ पर एक पॉजिटिव इम्पैक्ट लेकर आते हैं? The possibility of immorality, it is possible to achieve, is it possible to achieve immorality और इटर्नल लाइफ? क्या हम जो है ऐसा अचीव कर सकते हैं कि हम कभी ना मरे, हमेशा जिंदा रहें?
तो ये क्वेश्चंस हो सकते हैं आपके, इसके अलावा कुछ और भी हो सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है explain a few central idea of Buddhism. Buddhism के कौन से सेंट्रल आइडियाज थे? फर्स्ट था four noble truth, suffering is inherent in life, की सफरिंग होगी ही होगी। Suffering is caused by desire और craving, suffering can be ended by eliminating desire. अगर आप अपनी डिजायर को छोड़ देंगे तो सफरिंग नहीं होगी। The path of ending suffering is the eight fold path. और जो एंडिंग की सफरिंग होती है उसे क्या बोला गया? एट फोल्ड पाथ। अब ये एट फोल्ड पाथ कौन कौन से हैं? Right view, right thought, right speech, right action, right livelihood, right effort, right mindfulness and right construction. और एट जो है उन्होंने यहाँ पर दिया था। उसके बाद आता है कर्म। कर्म क्या है? एक्शंस हैज़ कंसिक्वेंसेस। जो भी आप काम करते हैं उसके कुछ ना कुछ कॉन्सिक्वेंसेस होते हैं, बोथ इन दिस लाइफ और इन फ्यूचर लाइफ। अभी हो सकते हैं या आगे की लाइफ में भी हो सकते हैं। Good deeds lead to positive outcomes. अगर आप अच्छे काम करोगे तो आपकी जो आउटकम है, जो नतीजा है, वो भी पॉजिटिव रहेगा। While bad deeds lead to negative outcomes. और अगर आप गलत काम कर रहे हैं तो कोई ना कोई उसका नेगेटिव इम्पैक्ट आपकी लाइफ में रहेगा। Nirvana, the ultimate goal of Buddhism is to achieve nirvana. Buddhism का सबसे अल्टीमेट गोल क्या है? निर्वाणा को अचीव करना। A state to complete liberation from suffering. एक स्टेट है जो लिबरेशन से सफरिंग को मतलब बिल्कुल ख़त्म कर देते हैं, ठीक है, कि आपको सफरिंग होगी नहीं, ना किसी चीज़ से कोई फ़र्क पड़ेगा, ना ही कुछ और। Nirvana is characterized by peace, tranquillity and enlightenment. तो निर्वाणा में क्या आपको शांति मिलेगी, एनलाइटमेंट हो जाएगी, मतलब एक तरह से कि किसी भी चीज़ों से कोई ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ेगा, आपको किसी भी चीज़ से अटैचमेंट उस टाइम तक नहीं रहेगी। ना अब ये जो आपकी क्लास के रिलेटेड है, discuss in the class the quotation of the Buddha, not by water is one made pure, though many people may bath here in sacred rivers. Buddha ने बोला था कि पानी में नहाने से कोई भी पवित्र नहीं होता, इन पवित्र नदियों में नहाकर तुम पवित्र नहीं हो सकते। तो इसका मतलब क्या है? So the quote from the Buddha emphasized that the true purification is not achieved by merely bathing in the sacred river or performing rituals. तो बुद्धा ये बोलना चाहते हैं कि सिर्फ इन रिवर्स में नहाकर या सारे रिचुअल्स करके आप पवित्र नहीं हो सकते। Instead inner beauty comes from developing moral virtues, wisdoms and understanding. Inner purity कैसे आएगी? जब आपके अंदर मोरल वैल्यूज होंगे, आप दूसरों का गलत नहीं करेंगे, सही जगह पर रहेंगे, सही काम करेंगे। The Buddha teaches the external action like rituals are secondary to cultivating inner qualities like kindness, compassion and mindfulness. तो बुद्धा क्या बोलते हैं कि जो एक्सटर्नल है, जो ये हम रिचुअल्स वगैरह करते हैं, ये तो सेकेंडरी है। सबसे पहले क्या ज़रूरी है कि आपके अंदर कंपैशन होना चाहिए, काइंडनेस, माइंडफुलनेस, ये सब होना चाहिए।
This emphasizes the importance of spiritual progress and ethical conduct over mere ceremonial practices. तो इन सब चीज़ों को मतलब आपको जो है एम्फसाइज किस पे करना है, स्पिरिचुअल प्रोग्रेस पे करना है, और ये जो बाहर की जो एक्टिविटीज़ हैं इनको इतना ध्यान नहीं देना है, क्योंकि पहले जब तक इनर में आपके अच्छी चीज़ें नहीं होंगी तब तक ऊपर कुछ नहीं हो सकता। Explain a few central idea of Jainism. Jainism के सेंट्रल आइडियाज़ क्या हैं? सो, पहले अहिंसा, non violence is the core principle of Jainism. Non violence की वॉयलेंस बिल्कुल भी नहीं करना है। Jain strive to avoid harming any living being including plants और इंसेक्ट्स। और जैन जो है किसी को भी हार्म करने के उसमें नहीं होते हैं, ना तो पेड़ों के। वो बोलते हैं कि हर एक इंसान में जान है, एक, एक हर एक मतलब चाहे वो पौधा है या फिर कुछ भी है, इंसेक्ट है, छोटा सा इंसेक्ट है, लेकिन जान तो उसके अंदर भी है, तो किसी को भी हार्म नहीं करना है। अप्रिय ग्रह, non possessiveness in another important principle of Jainism, कि किसी के लिए भी ये नहीं करना कि ये मेरा है मेरा है, नो, किसी के लिए भी आपको अटैचमेंट नहीं रखना है। Jain renounce material possession and seek to lead a simple life. ये इनको छोड़ देते हैं और एक सिंपल लाइफ की तरफ जाते हैं। सत्य, truthfulness is essential for Jain, कि हमेशा सच बोलना है, सच का साथ देना है। Jain are committed to speaking the truth at all time. Jain commit होते हैं, उनकी मतलब कुछ भी हो जाए, चाहे वो मर भी जाए, लेकिन उन्हें क्या करना है, सच ही बोलना है हमेशा। ब्रह्मचर्य, चेस्टिटी और celibacy is practised by many Jains. Jains believe that sexual desire can hinder spiritual progress. तो इसलिए वो ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं, सेक्सुअल डिज़ायर उनके अंदर नहीं होनी चाहिए बिल्कुल भी। उनके अकॉर्डिंग अगर ये है तो आप स्पिरिचुअली एनलाइटमेंट नहीं ले सकते हैं। अप्रिय घर है जो हमने अभी पढ़ा वही फिर से है यहाँ पर। Consider and discuss in class Andre Beteille thoughts, जो पेज नंबर 122 पर है। So Andre Beteille, a prominent sociologist, often explore social inequalities. तो उन्होंने बहुत सोशल इनइक्वालिटीज देखी, particularly in the context of caste, class and gender. Discussing his thoughts in class might involve analyzing how society is stratified and how such division affect people access to resource and opportunities. कि किस तरह से इन चीज़ों ने इनको क्या किया है, इफेक्ट किया है लोगों की लाइफ को। We might also reflect on how these division can be changed, challenged through social reforms, education and legal frameworks. A central takeaway from his work is the need of critical examine societal structure and promote equality. तो इनका एग्जाम्पल लेकर जो है इन सब चीज़ों को हम आगे बढ़ा सकते हैं कि किस तरह इक्वालिटी को हम आगे लेके जा सकते हैं। Make a list of popular gods and goddess in your region and the festival they are associated with. तो यहाँ पर मैंने कुछ लिखे हैं जो हमने ऑलरेडी पढ़े थे उन्हीं के। लॉर्ड शिवा, महाशिवरात्रि होता है। गोडेस दुर्गा, दुर्गा पूजा होती है। लॉर्ड विष्णु, जन्माष्टमी, कृष्णा बर्थ और दिवाली, ठीक है, राम रिटर्न के लिए। Ganesha, Ganesh Chaturthi. Goddess Lakshmi, Diwali. Lord Hanuman, Hanuman Jayanti.
As a class activity list two और three tribal groups from your region और स्टेट। अब ये आपके रीजन और स्टेट के हैं और मैंने यहाँ पर जो हमने पढ़े उन्हीं के बारे में लिखा है। Bhil, known for their Pithora paintings, the Bhil, uh, Bhils worship nature and their ancestor. तो भील किसकी पूजा करते हैं? एंसेस्टर की, नेचर की पूजा करते हैं। Their belief system revolves around animism and the worship of forest spirits and deities. तो उनकी जो पूजा होती है वो सिस्टम है वो किसके, अ, जो वहाँ पे जंगल में या जहाँ फॉरेस्ट में जो एनिमल्स रहते हैं उन्हीं के लिए उनकी पूजा होती है, जो स्पिरिट्स एंड डाइटीज है उन्हीं की वो पूजा करते हैं। Gond, famous for Gond art. These tribes believe in the worship of natural elements such as trees, animal and stones. Same ये भी किसकी पूजा कर रहे हैं? ट्रीज, एनिमल एंड स्टोन्स की। They are have deities specified for their region and life event. तो उनकी जो है कुछ डाइटीज हैं जो स्पेसिफाई है कि इस रीजन में इन्हीं की पूजा होगी। उसके बाद आता है Santhal, known for their musical instruments. तो संथाल क्या है? उनके म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट के लिए वो बहुत फेमस है। And dance. The Santhal follow animistic traditions, worship spirit of nature including Marang Buru. Marang Buru क्या है? इनके सुप्रीम डाइटी है, जिसको, जिसमें मतलब एक को ये हमेशा सुप्रीम डाइटी मानकर चलते हैं। ट्रू और फॉल्स, तो द फर्स्ट है the Vedic hymns were written on palm leaf manuscripts. तो ये क्या है? फॉल्स है। वैदिक हाइम जो है पास स्टार्टिंग में इनिशियली वो ओरली हुई थी, पास डाउन हुई थी, and before being writing on manuscript such later, उसके बाद में बहुत बाद वो जो उनका मैन्यूस्क्रिप्ट हुआ था। The Vedas are Indians oldest text, तो that is true. The Vedic statement एकम सत विप्रा बहुधा वदानी reflect a belief in the unity of cosmic powder, so power, sorry, so that is true. Buddhism is older than Vedas, so that is false. The Vedas are much older than Buddhism, which emerged around the 6th century, या BCE का जो टाइम था वो। Jain emerged as a branch of Buddhism, so that is also false. Jainism and Buddhism are separate tradition, दोनों अलग-अलग हैं, although they emerged around the same time, same time पे ये आए हैं। Both Buddhism and Jainism advocated for peaceful coexistence and the avoidance of harm of all living being, कि पीसफुल रहना है और दूसरे जो फालतू के हार्म वगैरह होता है लोगों को उसे नहीं करना है। So that is true. Tribal belief system are limited to belief in spirits and minor deities, तो क्या ये लिमिटेड है? So that is false. Tribal belief system are complex and involve a variety of religious practice including nature worship, ancestor worships and ritual. तो ये लिमिटेड नहीं है, इसमें बहुत ज़्यादा चीज़ें आपको इंक्लूडेड मिलेंगी।
अब कुछ इंपॉर्टेंट question है। What is the significance of Nachiketa's dialogue with Yama? So Nachiketa's dialogue with Yama explore profound physic, uh, philosophical questions about life, death and nature of reality. It serves as a model of, for the pursuit of spiritual knowledge and understanding. कि स्पिरिचुअल नॉलेज क्या है उसको समझने के लिए उन्होंने जो एक मॉडल टाइप से आप इसको बोल सकते हैं। How do the four noble truth and the eight fold path related to each other in Buddhism? ये आपस में रिलेटेड कैसे? हमने ऑलरेडी पढ़ा कि कौन से जो है नोबल ट्रूथ है और कौन से एट फोल्ड पाथ है। अब ये रिलेटेड कैसे हैं? So the four noble truth identify the problem of suffering and its cause. तो पहले जो है वो क्या बताते हैं कि क्या प्रॉब्लम क्या है, सफरिंग का कोज क्या है, रीज़न क्या है। While the eight fold path outline the solution, और इनमें जो बाकी के एट फोल्ड पाथ हैं ये सॉल्यूशन बताते हैं कि सफरिंग से आप उसको कैसे एंड कर सकते हैं। What is the role of karma in Jainism? Karma plays a central role in Jainism, determining an individual future's life based on their past action. उनके अकॉर्डिंग जो उनकी फ्यूचर की लाइफ है किसी भी इंसान की, वो डिपेंड करती है कि उन्होंने पहले कैसे काम किया है, क्या किया है, कैसे एक्शंस थे उनके। How does Andre Beteille analysis the caste contribute to our understanding of Indian society? So Beteille analysis provide valuable insight into the structure, function and consequences of caste of India. What are the most some common themes found in tribal belief system? तो कौन सी है जो कॉमन मिलती है ट्राइबल्स में? So tribals themes include any animism उनमें सब में होता है, नेचर की वर्शिप वो सब करते हैं, एंसेस्टर जो वेरिएशन है वो होता है, and the belief in spiritual forces and supernatural beings. तो ये सारी चीज़ें आप किसी भी ट्राइबल में जा सकते हैं, उनमें मोस्टली ये सारी चीज़ें कॉमन देखने को आपको मिल जाएंगी। सो, इसके साथ ही आपका ये चैप्टर हो जाता है कंप्लीट। कोई डाउट है तो आप बता सकते हैं। That's all for today and please like share and subscribe. Thank you.